दोस्तों ये तो आप लोग ज़रूर जानते होंगे कि सेक्डो साल पुराने रहस्य आज में इनसानों के सामने आते रहते हैं ये ऐसे रहस्य होते हैं जिनके बारे में प्रेजेंट में आदमी कलपना भी नहीं कर सकता जब भी ऐसे रहस्यों का राज खुलता है तो हर कोई दंग रहे जाता है इस वीडियो में आप लोगों कोई कैसे ही रहस्यों के बारे में बताने जा रहा हूँ दोस्तों ये रहस्य पेरू से जुड़ा हुआ है जहां करीब 800 साल बाद जमीर के अंदर एक ऐसा रहस्यों मिला है जिसे जानकर विग्यानिक बेहरान रहे गए बता दे कि सेक्ड़ो साल पहले के इन रहस्यों को दुनिया के सामने लाना कोई असान काम नहीं है दोस्तों इन रहस्यों से परदा हटाने के लिए विग्यानिकों को कड़ी महनत और रिसर्च करनी पड़ती है दोस्तों पेरू के विग्यानिकों ने भी एक ऐसी ही रिसर्च की और एक ऐसी ही रहस्यों से परदा उठा दिया है जिसके बारे में इंसान सेकड़ साल से जानना चाह रहा था दरसल पेरू में जियोलोजिस्ट की एक टीम को केंड्रिय टट पर करीब 800 साल पुरानी एक ममी मिली है इस ममी के बारे में आर्केलोजिस्ट ने हैरान कर देने वाली जानकारिया दी है अर्केलोजिस्ट के मताबिक ये ममी सेकडो साल से जमीन की नीचे दबी हुई थी दोस्तो इस ममी को इतने अजीर तरीके से दफनाया गया था कि जिसे देखकर अर्केलोजिस्ट भी हैरान रहे गए दोस्तो एक्सपर्ट के मताबिक शव को खास तरह के कपड़े से लपेट कर बांधिया गया था उसके हाथों को उसके मूँ के उपर रख कर रसी से बांधिया गया था यही नहीं उसके पैरों को भी बांधिया गया था इसे देखकर ऐसा लग रहा था कि जैसे ममी को पैटी हुई आवस्ता में ही बान कर दफना दिया गया होगा दोस्तों ममी की खुदाई में शामिल आर्केलोजिस्ट का कहना है कि अब तक ममी का लिंग की पहचान नहीं हुई है कि ये ममी पुरूश है ये अस्त्री लेकिन इसकी उम्र 25-30 साल के बीछ रही होगी खुदाई के दोरान आर्केलोजिस्ट को इस ममी के साथ कई तरह के समान मिले है जिसमें बरतन से लेकर सड़ी हुई सबजिया तक शामिल है इसके अलावा ममी के साथ पत्थरों के और जार भी मिले है दोस्तो जानकारी के मताबिक पेरूर की दासदानी लीमा शहर के बाहरी इलाके में मिले एक भूमिकत मकबरे के अंदर ये ममी मिली है फिलहाल ममी के साथ मिली चीज़ों के बारे में जानकारियां इकटा करने की कोशिश की जा रही है शोट करता आप मकबरे और ममी का ध्यान कर रहे है ताकि ये पता लगा सके कि ममी का मकबरे के साथ क्या संबंध है साथ ही इसके बारे में ये भी पता लगाया जा रहा है कि क्या इसका अंतिम संस्कार इसी में किया गया था या फिर इस मम्मी को बाद में यहां रख दिया गया था दोस्तों क्या आप यह रहस से जानते थे हाई या ना दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएगा अगर वीडियो अच्छी लगी ते वीडियो को लाइक एंग शेयर और ऐसी ही वीडियो की लिए मेरे चैनल को यहां से सस्क्राइब कर लिजिएगा